गरम पानी से नहाने वाले सावदान हो सकते हैं ये नुकसान नमश्कार आप सभी का ग्यानविड हिंदी में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले ही अगर आप गरम पानी से नहाते हैं तो आपके शरीर को क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं चलिए आज का यह वीडियो शुरू कर लेते हैं दोस्तों लेकिन उससे पहले आप ग्यान वीडियोस के को सब्सक्राइब जरूर कर ले क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए लगातार ऐसी वीडियोस लेकर आते हैं जो कि आपके लिए काफी हेल्पवल होते हैं इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके खास्तोर से नोडिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजेगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा अगर आप भी गरम पानी से नहाते हैं तो इस वीडियो को जरूर आप पूरा देखेगा चलिए शुरू कर लेते हैं नमबर वन दोस्तों तेज गरम पानी से नहाने से हमारी स्किन घराब हो जाती है इससे स्किन लालो जाती है और इस पर रेशेज या फिर एलर्जी हो सकती है दूसरा गरम पानी के कारण हमारी स्किन रुकी हो जाती है जिससे की खुजली की प्रॉब्लम भी हो सकती है आपने कहीं बार देखा होगा कि जब आप गरम पानी से नहा कराती है तो आपके शरीर पर हलकी हलकी खुजली रहती है यही अगर आप अधिक गरम पानी से नहाते हैं तो आप सोच सकते हैं कि आपके शरीर पर खुजली कितनी हो सकती है दोस्तों गरम पानी इसकिन की नमी को भी सोग लेता है जिससे की स्किन पर infection का खत्रा बढ़ जाता है गरम पानी के कारण स्किन की tissues को भी नुकसान पहुंसता है और ये damage होने लगते हैं ऐसे में स्किन पर समय से पहले ही जूर्या होने लगती है दोस्तों गरम पानी स्किन का moisture भी कम गर देता है जिससे की आपकी स्किन दमग खो देती है दोस्तों गरम पानी का बालों पर काफी बुरा असर पड़ता है मैं आपको बताना चाहूंगा इससे क्या होता है कि बालों का moisture कम हो जाता है जिससे बाल rough या फिर dry होने लगते हैं और यहां तो आपने खुद भी try कर लिया होगा और आपने खुद भी देखा होगा कि गरम पानी से बाल खराब होते हैं बालों का जन्ना भी शुरू हो सकता है दोस्तों अगर आपने उबलता हुआ तेज पानी ले लिया है और इससे अगर आपने सीर में लगा दिया है तो इससे आपके बाल dry हो जाएगे और ऐसे में डेंडरफ भी बढ़ सकता है क्योंकि गरम पानी अगर आपके सीर पर पढ़ेगा तो अंदर की स्किन भी हलकी हलकी उखणने लगेगी और डेंडरफ बढ़ जाएगा गरम पानी से बाल तो रुके होते हैं साथ ही जड़ना भी शुरू हो जाएगे गरम पानी से नाने पर आपकों की नमी भी कम हो जाती है ये फैक्ट है और आपको बताना भी जरूर है जिसके कारण आकों में रेडनेस, कुझली और बार-बार पानी आने की समश्या हो सकती है नमबर टेन और आखरी नुकसान दोस्तों गरम पानी से हाथ या फिर पेर दोने से नेल्स पर भी बुरा पर भाव बढ़ता है तेज गरम पानी के प्रयोग से नाकुनों के तूटने, इंफेक्शन और आसपास की स्किन भी फटने लगेगी आज के इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपको बताया है कि अगर आप गरम पानी से नहाती है तो सावधान हो जाईए और दोस्तों यह वीडियो उन सभी दोस्तों तक शेयर कीजिए अपने फेमिली मेंबर्स को भी बताईए कि गरम पानी से नहाना कितना हानी का रख हो सकता है फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ अब तक के लिए देखते रहे जो कि हमेशा ग्यान की बातों के साथ नुस्के भी देता है नमस्कार